हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल की हाल चाल कैसे आप लोग? मैं kuldeep vedantu स्वागत करता हूं आपका Vedantu's class ninth and tenth channel पे। एंड आज के इस सेशन में यार एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। बहुत सारे बच्चों के मन में ये सवाल होगा कि भैया हमारा रिजल्ट कब आने वाला है, और आप लोगों को पता है कि लोकसभा के इलेक्शंस भी अब शुरू होने वाले हैं, तो इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा आप लोगों के लोकसभा के इलेक्शंस पे। तो यार आ, मैंने जब आप लोगों के एग्जाम आने वाले थे तो बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स इस तरीके से बोल रहे थे कि आपका आ, जो रिजल्ट, जो एग्जाम है वो पोस्टपोन या प्रीपोन हो सकता है, जब सीबीएसई ने अपना डेट शीट रिलीज़ किया था, या फिर सीबीएसई ने पहले बोला था कि फिफ्टी फेब में वो अपना स्टार्ट करेंगे, फिफ्टींथ ऑफ फेब से स्टार्ट करेंगे। तो लोकसभा की वजह से क्या आपका प्रीपोन या पोस्टपोन हो सकता है? तो एग्जाम पे तो इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ा क्योंकि एग्जाम अब खत्म हो चुके हैं और लोकसभा के इलेक्शन अब स्टार्ट होने वाले हैं। तो क्या इसका रिजल्ट पे इंपैक्ट पड़ेगा, हम पिछले कुछ डेटा के हिसाब से जानेंगे कि जब 2019 में लोकसभा के इलेक्शन हुए थे तो उसका क्या इफेक्ट पड़ा था आपके रिजल्ट के अनाउंसिंग डेट पे, है ना। तो वो हम जानने की कोशिश करेंगे और इस साल का भी मैं आप लोगों को प्रिडिक्शन बताऊंगा। देखो गाइज, मतलब to be to be very honest, to be very frank, क्योंकि I believe in honesty और मैं कोई मतलब ऐसा नहीं है कि बेवकूफ़ बनाना चाहता हूँ आप लोगों को, है ना। तो मुझे भी कोई आइडिया, मतलब मुझे भी कंफर्म नहीं है कि कब आपका रिजल्ट अनाउंस होगा, but I can get the idea, I I I have some idea किस ड्यूरेशन में आपका रिजल्ट अनाउंस हो सकता है, है ना। तो चलिए बात करते हैं। और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए मेक श्योर कि यार आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि सही टाइम पे सही जानकारी आप लोगों को तभी मिलेगी जब आप लोग चैनल से जुड़े रहोगे। तो उसके लिए you have to subscribe this channel, ठीक है जी। चलो, सो एक और चीज मैं आप लोगों को बता देता हूँ यार, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना आप लोगों के पास एक लिंक होगा। आप लोग ये देख रहे हो ना, download CBSE class nine all NCERT solution. तो जितने भी बच्चे क्लास टेंथ में हैं, जितने भी बच्चे क्लास टेंथ हैं में हैं, उन सभी बच्चों को इस लिंक पे क्लिक करना है। आपके सामने एक पेज खुलेगा, कंटिन्यू विद गूगल कर देना। आप वहां से क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के सारे सब्जेक्ट के एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस डाउनलोड कर सकते हो, है ना। तो जो बच्चा अभी क्लास टेंथ में आ रहा है, या फिर जो बच्चा क्लास नाइन्थ से टेंथ में आएगा, या फिर जो बच्चा क्लास लाइक नाइन्थ में आया है, तो वो सभी बच्चे इन इन लिंक से अपने क्लास नाइन्थ के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है जी। चलो आ, बाकी यार अगर मैं बात करूं सबसे पहले कि सीबीएसई जो है उसका सीबीएसई के रिजल्ट डेट पे लोकसभा इलेक्शन का क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो सबसे पहले बात करेंगे हम 2019 के इलेक्शन डेट्स की। तो अगर पिछले बार के लोकसभा इलेक्शन की अगर हम बात करें तो वो सात फेसेस में लोकसभा के इलेक्शंस हुए थे, है ना। अप्रैल 11 से वो स्टार्ट हो गया था आप लोगों का इलेक्शंस, है ना। जो मतदान होता है, जो वोटिंग होती है, वो इलेवेंथ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट हुआ था और ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को आपका लोकसभा का इलेक्शन रिजल्ट अनाउंस हो गया था, है ना, ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को। अब वहीं अगर मैं बात करूं सीबीएसई ने कब अपना रिजल्ट रिलीज किया था 2019 में, तो सीबीएसई ने अपना जो एग्जाम था वो 21 फेब 2019 से 29 मार्च को तक उनका एग्जाम चला और तब तक जब लोकसभा के इलेक्शन स्टार्ट हुए तब तक आप लोगों का एग्जाम खत्म हो चुके थे। लेकिन रिजल्ट डेट की अगर मैं बात करूं तो 6 मई को उन्होंने अपना रिजल्ट अनाउंस किया था। और अगर वही मैं बात करूं, वही मैं बात करूं लोकसभा का जो रिजल्ट है वो लोकसभा के जो इलेक्शंस है वो देख रहे हो आप, 6 मई को भी एक फेज में लोकसभा का इलेक्शन हुआ था, है ना। 12 मई को हुआ, 19 मई को हुआ और 23 मई को आपका लोकसभा का रिजल्ट अनाउंस हो गया था। और अगर मैं बात करूं सीबीएसई के रिजल्ट डेट की तो वो 6 मई को उन्होंने 6 मई 2019 को सीबीएसई ने अपना रिजल्ट अनाउंस कर दिया था। तो यहां से आपको एक क्लियर कट आइडिया मिल गया होगा कि यार उस दिन लोकसभा का इलेक्शन भी था तब भी सीबीएसई ने अपना रिजल्ट डेट पोस्टपोन या प्रीपोन नहीं किया। तो यार अभी ना आप लोगों को बहुत सारे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे जिसमें ये बोला जाएगा कि सीबीएसई अपना रिजल्ट डेट चेंज कर सकती है या इस दिन आ सकता है उस दिन आ सकता है। देखो पता किसी को भी नहीं होता है, पता सिर्फ सीबीएसई को है। और आज की इस डेट में सीबीएसई को भी आइडिया नहीं है कि वो कब अपना सीबीएसई का रिजल्ट रिलीज करने वाले हैं, है ना। अभी वो पेपर चेक करेंगे, उसके बाद जब रिजल्ट बनेगा, जब पूरा रिजल्ट बन जाता है ना उसके बाद वो डिसाइड करते हैं कि कब उन्हें अपना रिजल्ट रिलीज करना है। तो ये अभी सीबीएसई तक को नहीं पता है कि उनका रिजल्ट कब वो रिलीज कर रहे हैं। बट यहाँ से आपको एक क्लियर कट आइडिया मिल गया होगा कि लोकसभा इलेक्शंस का रिजल्ट डेट पे या आपके एग्जाम्स पे कोई कोई भी फर्क नहीं पड़ता, कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करूं इस साल के लोकसभा डेट्स की, लोकसभा इलेक्शन के डेट्स की, तो 19 अप्रैल से आप लोगों का लोकसभा का इलेक्शन स्टार्ट हो रहे हैं और वो जाएंगे आपके फर्स्ट ऑफ जून तक, है ना। और रिजल्ट जो आएगा वो फोर्थ ऑफ जून तक आएगा। तो यार एक चीज़ मैं बता देता हूँ, बहुत सारे लोग अगर ये सोच रहे हैं कि जब लोकसभा का रिजल्ट रिलीज हो गया हो जाएगा उसके बाद आपका सीबीएसई अपना रिजल्ट रिलीज करेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। कब सीबीएसई कभी भी अपना रिजल्ट डिले नहीं करेगा, बहुत लेट रिलीज नहीं करेगा। मोस्ट प्रोबेबली सीबीएसई जो है लास्ट वीक ऑफ मे में अपना रिजल्ट अनाउंस कर देगा, है ना। तो पंद्रह मई से लेके जो भी थर्टीएथ मई तक की डेट्स होंगी उनके बीच में सीबीएसई कभी भी अपना रिजल्ट रिलीज कर सकता है। It doesn't matter कि लोकसभा के इलेक्शंस कब कब। अभी मैंने आपको एक एग्जांपल भी दिखाया था, सिक्स्थ ऑफ मई को लोकसभा का इलेक्शन भी था और उसी दिन रिजल्ट भी रिलीज हुआ है। तो it doesn't matter कि कब कौन सी डेट को लोकसभा का इलेक्शन है, रिजल्ट है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बट सीबीएसई अपना रिजल्ट में कोई भी पोस्टपोन या प्रीपोन नहीं करेगा। इन इन मई एंड में ही वो अपना लगभग लगभग रिजल्ट रिलीज कर देगा, है ना।
तो ये है यार, और यही इसकी पॉसिबिलिटी है कि कब बेसिकली सीबीएसई अपना रिजल्ट रिलीज कर सकता है। And to be like frank with you, है ना, दिस इज़ व्हाट, मतलब सीबीएसई जनरली मई के मंथ मंथ में ही अपना रिजल्ट रिलीज करता है, है ना। और इसका लोकसभा इलेक्शन से कोई लेना देना नहीं है। तो अभी जितने भी आर्टिकल्स आप लोग देखोगे, अभी बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो बनेंगी कि लोकसभा के इलेक्शन की वजह से रिजल्ट हो जाएगा डिले, या फिर आर्टिकल, कुछ आर्टिकल्स आएंगे कि प्री प्रीपोन हो गया या पोस्टपोन हो गया या अब आ सकता है तब आ सकता है। मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ, आज की इस डेट में सीबीएसई को भी नहीं पता कि वो अपना रिजल्ट कब रिलीज़ करेंगे। जब सारे के सारे पेपर चेक हो जाएंगे तब वो डिसाइड करेंगे कि उन्हें कब अपना रिजल्ट रिलीज़ करना है। मान लो सीबीएसई आज बोल दे कि यार मैं पंद्रह मई को अपना रिजल्ट रिलीज़ कर रहा हूँ, और पंद्रह मई तक क्या पता वो सारे पेपर चेक ना हो पाए, कुछ भी हो सकता है ना, कुछ भी चीज़ हो सकती है, है ना। तो इट डजेंट मैटर कि कब वो चेंज होगा, कैसे होगा, मतलब जब तक वो पूरा का पूरा आपका तैयार नहीं हो जाता, बन के पेपर चेक नहीं हो जाता, तब तक सीबीएसई को भी नहीं पता कि वो कब रिलीज़ करने वाले। ठीक है जी। So yes guys, this is all about for this session. बाकी अगर कोई बच्चा मुझसे इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है K U L D double E P B underscore zero one, है ना। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस चैनल का टेलीग्राम लिंक भी है, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। बाकी do like, share and subscribe this channel for these type of amazing videos. Bye bye.